हाइ स्पीड बिजली से चलने वाली ट्रेन बनाने वाले व्यक्ति सच में एक प्रतिभाशाली आदमी थे। पेंटोग्राफ हाइ स्पीड रेल का चारजिंग कंड़क्टर होता है। शुरुआती में पेंटोग्राफ केवल एक मैटल कंड़क्टर था। परिणाम स्वरुप ध्यान न देने से ये आसानी से खराब हो जाता था। फिर इंजीनियर ने एक स्टील राइंड को उपरी हाई वोल्टेज केबल से जोड़ा। पर स्टील राइंड की मजबूती ज्यादा होने के कारण यह उपरी केबल को ही तोड़ देता था। इंजीनियर ने फिर से अपना दिमाग लगाया और डबल ट्यूब कंड़क्टर बनाया और उपर के वायर को भी मोड़ दिया। लेकिन ऐसे पेंटोग्राफ होने से सामने से तेज हवा आने के कारण ट्रेन की बिजली को कम कर देते हैं। इसलिए इंजीनियर ने बिजली प्राप्त करने वाले धनुष को हीरे के सेफ में बदल दिया। ये अच्छे से काम भी कर रहा था। लेकिन यह डिजाइन इंजीनियर को पसंद नहीं आई। और इंजीनियर ने एक सरल बिजली प्राप्त करने वाले पेंटोग्राफ को डिजाइन किया। ये पेंटोग्राफ ट्रेन को बिजली देने में काम्याब होता है। और अंत में इंजीनियर को समस्या का तकरीबन सही उपाय मिल जाता है। और मज़ेदार वीडियो के लिए सब्सक्राइब करो